नमस्कार साथियों, Bandana Academy में एक बार आपका फिर से स्वागत है। मैं वंदना मुदगल। तो आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगी CTET पास करने के लिए कि अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करते हो तो आपका CTET पहली बार में ही क्लियर होगा और आपके 130 प्लस नंबर आने ही आने हैं। और मतलब आपके 130 प्लस लाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। तो चलो शुरुआत करते हैं। और मैं ये ट्रिक क्या है, ये ट्रिक है आपकी, आपको पॉजिटिव और नेगेटिव आपके जो पॉइंट हैं उन्हें आपको पहचानना सीखेंगे, उन्हें आप निकालना सीखेंगे और आप समझ के साथ अपने प्रैक्टिस सेट लगाना सीखेंगे। और जब भी आप पेपर सॉल्व करेंगे तो इसी समझ के साथ और इन्हीं पॉइंटों के साथ आप अपना पेपर सॉल्व करेंगे तो आपका पेपर है, आपका जो एग्ज़ाम है वो पहली बार में ही क्लियर होगा। और क्लियर के साथ साथ आपके, आपका जो स्कोर है वो भी बहुत अच्छा होगा। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया था कि मैं आपको जल्द से जल्द पॉजिटिव और नेगेटिव जो भी आपके पॉइंट हैं उन पर आपको वीडियो दूंगी। तो आज हम इसी पर बात करेंगे और बेस्ट ट्रिक भी बताएंगे CTET पास करने के लिए। तो चलो शुरुआत करते हैं। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसी ही आ, मैंने बहुत सारी वीडियो डाल रखी है, आप उन्हें भी देख सकते हैं और आपको समय समय पर आ, वीडियो मिलती रहेंगी। और साथ ही साथ मैं प्रैक्टिस सेट आपको डेली लगा रही हूँ और डेली आपको प्रैक्टिस सेट मिल रहे हैं। तो चलो शुरुआत करते हैं। अब CTET पास करने के लिए जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि आपको सिलेबस से भटकना नहीं है, आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। सिलेबस से आपको न ज़्यादा पढ़ना है ना कम पढ़ना है। और आपका सिलेबस क्या कहता है, आपको रट्टा बिल्कुल भी नहीं मारना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉजिटिव पॉइंट आपके क्या क्या हैं। तो पॉजिटिव पॉइंट में आपका सबसे पहला है प्रोत्साहन, यानी बच्चों को आपको प्रोत्साहन देना है। जहाँ कहीं भी आपको ऑप्शन में प्रोत्साहन मिल जाए तो वो आपका क्या हो जाएगा, आ, आपका पॉजिटिव पॉइंट हो जाएगा। ठीक है। दूसरा है आपका सृजनात्मकता, यानी जहाँ कहीं भी बात सृजनात्मकता की कही जाए, रचनात्मकता की बात हो जाए तो वो आपका कैसा होता है, आपका पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। फिर है आपका चर्चा, यानी बच्चों के साथ आपको चर्चा करनी है, बच्चों को चर्चा के अवसर प्रदान करने हैं। ठीक है। और चर्चा और बच्चों को आपको साथ ही साथ अवसर भी देना है, बच्चों को अवसर प्रदान करना है जहाँ भी अवसर की बात हो जाए।
फिर है आपका कारण का पता लगाना। अब कारण का पता लगाना ये भी आपका पॉजिटिव पॉइंट है। आपको ये इस कारण का पता लगाना है कि बच्चा क्यों नहीं पढ़ रहा है, क्यों उद्दंडता कर रहा है, क्या कारण हो सकते हैं, कहाँ कमी है, हमारे शिक्षण विधियों में कमी है, और मतलब आपको कारण पता लगाना, ये आपका पॉजिटिव पॉइंट हो गया। फिर है आपका गतिविधि, यानी बच्चे को आपको गतिविधि के द्वारा पढ़ाना है। ये नहीं कि आप क्लास में पढ़ा रहे हो और बच्चा एकदम से मूक बैठा हुआ है। कक्षा में पसरा हुआ सन्नाटा क्या है, अधिगम नहीं है। यानी बच्चे प्रश्न पूछें, गतिविधि करें, आप बहुत तरीके हैं जिनसे आप बच्चों को पढ़ा सकते हो और ये आपके पॉजिटिव पॉइंट हैं। फिर है आपका है अर्थपूर्ण, यानी बच्चे को आपको अर्थपूर्ण ही पढ़ाना है। और ये सारे जो भी मैं पॉजिटिव ये पॉइंट है, ये जो टैग वर्ड है, ये आपके जो CTET का एग्जाम होता है तो उन प्रश्नों में के जो ऑप्शन होते हैं उनमें ये सारे अर्थ हैं, यानी ये सारे जो भी टैग वर्ड हैं ये सब मिलते हैं आपको, तो इनको पहचानना सीखिए। और इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको प्रीवियस ईयर्स के पेपरों को सॉल्व करना है। तो डेली आपको प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिस सेट चैनल पर मिल रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उनको यानी उन प्रैक्टिस सेटों को आप ज़रूर लगाएं। और साथ ही साथ आपको मिलते रहेंगे और कंटेंट पर भी वीडियो मिलती रहेगी। फिर है आपका बाल केंद्रित, यानी शिक्षा कैसी है हमारी, बाल केंद्रित है। एनसीएफ 2005 क्या कहता है, यानी जो विद्यालय है वो हमारा कैसा होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए। अधिगम कैसा होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए। शिक्षा कैसी होनी चाहिए, बाल केंद्रित होनी चाहिए। जहाँ कहीं भी बाल केंद्रित की बात हो जाए, ठीक है। इसके साथ साथ है आपका समझ, समझ के साथ पढ़ाना है आपको। और इसमें सबसे मेन पॉइंट है आपका बच्चों को सम्मान देना है। आपको बच्चों को क्या करना है, बच्चों को सम्मान देना है। जहाँ भी बच्चों को सम्मान देने की बात हो जाए तो वो भी आपका पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है। इसके साथ साथ अब हम बात करते हैं निगेटिव पॉइंट की। तो निगेटिव पॉइंट में आपके क्या क्या आ जाते हैं, तो इसमें आपका आता है केवल। आप इन्हें नोट भी कर सकते हो, लिख सकते हो, और जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएं तो आपको इनको मतलब अच्छे से पढ़ के जाएं, अच्छे से एक दो बार इनका रिवीजन ज़रूर करके जाएं जब भी आप एग्ज़ाम देने जाएं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं।
जहाँ कहीं भी ऑप्शन में आपको केवल मिल जाए तो ये केवल आपका नेगेटिव है, आपको केवल पर बिल्कुल नहीं जाना है। जब बात आपकी हो जाए कि केवल हमें पाठ चर्चा पर ही ध्यान देना है, केवल हमें आ, मतलब किसी भी तरीके से सिर्फ हमारा केवल आ जाए, ये निगेटिव है, वो हमारा ऑप्शन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। मात्र की बात हो जाए या फिर आपका ही आ जाए तो ये भी हमारे क्या है, निगेटिव है। हतोत्साहित, आपको हतोत्साहित बच्चे को बिल्कुल भी नहीं करना है। जहाँ कहीं भी हतोत्साहित ये आपको टैग वर्ड मिलता है तो ये क्या होता है, निगेटिव होता है। सज़ा, हमें बच्चों को सज़ा बिल्कुल भी नहीं देनी है। किसी भी बच्चा चाहे कितनी भी बड़ी गलती कर दे, लेकिन हमें बच्चे को सज़ा बिल्कुल भी नहीं देनी है। रटाना, रटाना भी नहीं है हमें बच्चों को। फिर व्याकरण, यानी बच्चे को हमें व्याकरण पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। कक्षा से बाहर, किसी भी सूरत में आप बच्चे को कक्षा से बाहर नहीं कर सकते हो। ये आपको आ, कुछ आपके जो टैग वर्ड है ये निगेटिव हैं, ठीक है। शिक्षक केंद्रित, अभी शिक्षक केंद्रित जो शिक्षा होगी आपका, शिक्षक केंद्रित जो भी आपका अधिगम होगा, तो ये सभी क्या हैं, ये आपके निगेटिव पॉइंट हो जाएंगे। तो ये कुछ निगेटिव पॉइंट और पॉजिटिव पॉइंट जो मैंने आपको बताए हैं। इसके साथ साथ ही आपको सबसे बड़े पॉइंट पर जाना है, ठीक है। आपको जब भी ऑप्शन मिले तो इसमें आपको क्या करना है कि जो बड़ा है, ठीक है, बड़ा ऑप्शन है और उसमें बड़े के साथ साथ आपको क्या करना है, पॉजिटिव पॉइंट ढूंढना है उसमें, ठीक है। पॉजिटिव पॉइंट जब आपको मिलेगा उसमें पॉजिटिव जवाब, तो वो आपका क्या हो जाता है और ये आपका राइट आंसर हो जाता है। जैसे आप प्रीवियस ईयर्स के बहुत सारे जो भी आपके प्रश्न पत्र हैं उनको देखिए और फिर उनमें आपको मिल जाएगा कि जहाँ कहीं भी आ, सबसे बड़ा ऑप्शन होता है और उसमें साथ साथ उसमें पॉजिटिव टैग वर्ड मिलता है आपको, तो वही आपका ऑप्शन सही होता है। तो मन लगा के पढ़ते रहिए, आपके पास समय बहुत कम है और मैं आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों को भेजें, क्योंकि अगर ये पॉइंट मतलब आप सभी लोग जब निकालना सीख जाओगे तो फिर आपको CTET पास करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो मैं तो यही चाहती हूँ कि किसी को भी दिक्कत नहीं हो, सबका CTET पहली बार में ही पास हो जाए और जिनका पहली बार में नहीं हुआ है तो इस बार हो जाए।
तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक कमेंट ज़रूर किया करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी और बहुत सारी वीडियो मैंने पहले डाल रखी हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखें। साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट के वीडियो हैं, आप उन्हें भी देखें। सभी प्रैक्टिस सेट आपको प्लेलिस्ट में जाके CTET preparation नाम से हैं और मिल जाएंगे। तो चैनल पर बने रहें। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।